Hello Everyone, मैं आशा करती हूँ आप सभी ठीक होंगे। मैं kajal Dhami आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल Pupilteacher में। यदि आप इस वीडियो तक आ गए हैं तो इस वीडियो को आप पूरा देखिएगा, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करने वाली हूँ कि आपको ctet की परीक्षा में Hindipedagogy के क्वेश्चंस को किस तरीके से सॉल्व करना है और साथ ही साथ हम लोगों को Hindipedagogy के अंदर कौन-कौन से टॉपिक को तैयार करना होता है जो कि ctet के ऑफिशियल सिलेबस के अंदर हम लोगों को दे रखा है। तो देखिए, मैंने इसी तरीके के आप लोगों के साथ यहाँ पे ईवीएस, मैथ्स और इंग्लिश पेडागॉजी की भी आप लोगों के साथ एक एक सिंगल सिंगल वीडियो शेयर की है। वो वीडियो आपको 25 से 30 मिनट की मिलेगी, पर आप लोगों को एक आइडिया, एक अप्रोच मिल जाएगा कि हम लोगों को इन विषयों की पेडागॉजी किस तरीके से हल करनी है। तो चलिए आज की ये वीडियो शुरू करें और Hindipedagogy के सबसे पहले तो हम ये देखते हैं कि सिलेबस हम लोगों को क्या दे रखा है। तो देखिए, अगर हम ctet परीक्षा की बात करें तो Hindipedagogy, जब आप ctet का फॉर्म फिल करते हैं तब आप यहाँ पे दो अलग-अलग भाषा का चयन करते हैं। अगर आप लोगों ने लैंग्वेज 1 या फिर लैंग्वेज 2 में से कोई सी भी भाषा यहाँ पे Hindipedagogy यानी कि हिंदी भाषा यहाँ पे चयन किया है तो ये वीडियो आप ही लोगों के लिए। जैसा कि हमें पता है कि ctet की परीक्षा में हमसे जो Hindipedagogy पूछी जाती है वो हमसे 15 अंकों की पूछी जाती है और ये जो 15 अंक होते हैं हमारे लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होते हैं, क्योंकि आप चाहो तो यहाँ पे 15 में से 15 स्कोर कर सकते हो। तो देखिए, अगर हम यहाँ पे ctet की परीक्षा में Hindipedagogy का अगर हम सिलेबस देखें तो देखिए यहाँ पे जो पहला यूनिट हमें दिया जाता है वह है अधिगम एवं अर्जन, यानी कि यहाँ पे अर्जन यानी कि एक्विजिशन आप किसी भी भाषा का किस तरीके से कर सकते हो, भाषा का अर्जन किस तरीके से कर सकते हैं, साथ ही साथ हम भाषा का अधिगम यानी कि लर्निंग हम किस तरीके से कर सकते हैं, ये हम यहाँ पे समझेंगे। इन सभी यूनिट को मैं भी आपके साथ शॉर्ट में यहाँ पे एक्सप्लेन करूंगी। इसके बाद हमें भाषा शिक्षण के सिद्धांतों को भी समझना पड़ता है, यानी कि अगर हम लैंग्वेज को सीखना चाह रहे हैं, अगर हम भाषा का शिक्षण करा रहे हैं तो इसके लिए हमें कौन से सिद्धांत हैं, कौन से ऐसे प्रिंसिपल हैं जिनको अपनाना पड़ेगा। इसके अलावा अगला जो यूनिट हमें दिया जाता है वो है बोलने और सुनने की भूमिका। तो देखिए, अगर हम भाषा की बात करें तो किसी भी भाषा को हम किस लिए प्रयोग करते हैं, हम संचार के लिए, हम दूसरों से अपनी बात को रखने के लिए हम प्रयोग करते हैं। अगर हम अच्छे से किसी की बात को सुनेंगे नहीं तो हम उसकी बात का जो रिप्लाई होगा, जो रिस्पॉन्स होगा, वो बढ़िया तरीके से नहीं दे पाएंगे। तो हम ये मानते हैं कि जो व्यक्ति अच्छी तरीके से किसी की बात को सुन पाएगा वही व्यक्ति अच्छी तरीके से उस भाषा का इस्तेमाल भी कर पाएगा, प्रयोग भी कर पाएगा। इसके अलावा यहाँ पे हमें अगले पार्ट में बता रखा है भाषा विविधता। तो देखिए, अगर हम देखें हमारी जो कक्षा है उसमें एक बैकग्राउंड से आने वाले बच्चे नहीं हैं, अलग-अलग जगह से आने वाले बच्चे हैं और अलग-अलग जगह से आने वाले बच्चों की भाषा में भी हम लोगों को विविधता देखने को मिलती है। तो देखिए, इस तरीके से यहाँ पे जो शिक्षक होती है उसको भी कई सारी कठिनाइयाँ यहाँ पे देखनी पड़ती हैं, जब वो शिक्षण करती है वो सब भी हम यहाँ पे देखेंगे।
साथ ही साथ अगला जो यूनिट है वो है भाषा अधिगम में व्याकरण की भूमिका। देखिए, भाषा जब हम अर्जित करते हैं, जब हम एक्वायर करते हैं, तो हम यहाँ पे प्राकृतिक तरीके से करते हैं, नेचुरल तरीके से करते हैं। बच्चा अपने घर में आसपास के लोगों को देख के सुन के उस भाषा को सीख रहा होता है, तब यहाँ पे व्याकरण की आवश्यकता नहीं पड़ती। पर जब हम भाषा का यहाँ पे अधिगम कराते हैं यानी कि लर्निंग कराते हैं, तब व्याकरण की भूमिका होती है। व्याकरण हमें क्या करता है, ग्रामर हमें एक स्ट्रक्चर देता है, एक स्वरूप देता है, जिसकी मदद से हम भाषा का अच्छी तरीके से अधिगम कर सकते हैं। इसके अलावा एक बहुत इंपॉर्टेंट यूनिट हमारे हो जाता है भाषा कौशल, जिसे हम लैंग्वेज स्किल के नाम से जानते हैं, जो कि हमारे चार हैं एल एस आर डब्ल्यू। इन चारों को हम डिटेल में यहाँ पे देखेंगे। इसके अलावा मूल्यांकन की अगर हम बात करें, इवैल्यूएशन की बात करें, तो हमेशा ये बात की जाती है कि मूल्यांकन जो हमें करना है वो हमें सी सी ई को ध्यान में रख के करना है, यानी कि सतत एवं व्यापक मूल्यांकन हमें करना है, और इसको भी हम देखेंगे। साथ ही साथ यहाँ पे अगले यूनिट में हम लोगों को T L M, T L M यहाँ पे क्या है, शिक्षण अधिगम सामग्री, यानी कि टीचिंग लर्निंग मटेरियल, हमें कक्षा के अंदर जो शिक्षण सहायक सामग्री है वो कैसे प्रयोग करना है, ताकि हम अपनी जो कक्षा है उसमें जो भी हम टॉपिक पढ़ा रहे हैं, जो भी हम पाठ पढ़ा रहे हैं, उसको और इफेक्टिव यहाँ पे बना सकें। इसके अलावा अगला है निदानात्मक और उपचारात्मक शिक्षण, यानी कि रेमेडियल और डायग्नोस्टिक टीचिंग के बारे में हमें यहाँ पे बता रखा है। तो देखिए, इसके अलावा अगर हम बात करें तो हमें हिंदी पैडागॉजी में और क्या-क्या चीज़ें जानने को मिलती है। तो कई सारे ऐसे मनोवैज्ञानिक हैं जिन्होंने हमारे जो भाषा को सीखने को लेके अपने अपने विचार दिए हैं, ये हमें पता होना चाहिए, और इनसे संबंधित हमारे प्रीवियस ईयर में भी क्वेश्चन पूछे गए हैं। सबसे पहले आते हैं नॉम चॉम्स्की। नॉम चॉम्स्की ये मानते हैं कि यदि हम किसी भी भाषा को सीखते हैं तो किसी भी भाषा को सीखने की जो क्षमता है वो बालकों में, वो उन्हें कहाँ से मिलती है, जन्मजात मिलती है। और इन्होंने अपनी थ्योरी के अंदर हमें L A D, language acquisition device की भी हमें बात की है कि हमारे पास जन्मजात ये डिवाइस होता है जिसकी मदद से हम किसी भाषा को अच्छी तरीके से सीख पाते हैं। अगर आपकी परीक्षा में ये क्वेश्चन पूछा जाए कि जो बच्चे हैं वो भाषा को सीखने की जो उनके अंदर क्षमता है वो जन्मजात आती है, ये किनके द्वारा बताया गया है, तो आप वहाँ पे टिक करोगे नॉम चॉम्स्की। इसके अलावा अगर हम यहाँ पे CTET की बात करें तो पियाजे, एक जीन पियाजे की थ्योरी और जीन पियाजे से संबंधित चीज़ें ऐसी हैं जो आपके पेपर में लगातार पूछी जाती हैं। तो देखिए, जीन पियाजे ने भी हमारे वाक को, जो हमारी स्पीच होती है, उसको क्या बताया, उसको यहाँ पे अहम केंद्रित बताया, यानी कि ईगोसेंट्रिक बताया कि बच्चे जो वाक बोलते हैं, बच्चे जो स्पीच बोलते हैं वो किस तरीके से है, वो अहम केंद्रित है। ये किसने बताया था, ये हमें जीन पियाजे द्वारा बताया गया। इसके अलावा लीव का हमें क्वेश्चन बार बार यहाँ पे पूछा जाता है कि इनके द्वारा बच्चे जो हैं वो भाषा किस तरीके से सीखते हैं। इनका यह मानना है कि अगर आप बालकों को, अगर आप बच्चों को कोई भी भाषा सिखाना चाहते हो तो उसको आपको एक परिवेश देना होगा। परिवेश क्या होता है, यहाँ पे एनवायरनमेंट के लिए हम प्रयोग करते हैं। परिवेश देना पड़ेगा और परिवेश देके बच्चे को क्या करना पड़ेगा, बच्चे को उसके समाज और संस्कृति के परस्पर संबंध में लाना पड़ेगा। यानी कि जब बच्चा अपनी सोसाइटी और कल्चर के साथ इंटरेक्शन करेगा, परस्पर संबंध में आएगा, तब बच्चा किसी भी भाषा का जो, किसी भी भाषा को सीखने की जो प्रक्रिया है वो अच्छे तरीके से हो पाएगी। I hope ये तीनों मनोवैज्ञानिक ने जो हमें यहाँ पे भाषा से संबंधित जो बातें बोली आप लोगों को क्लियर हुई होंगी। इसके अलावा आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ जो शिक्षण विधियाँ हैं हमारी, निगमन हो गई, आगमन हो गई, ये प्रयोग विधि हो गई, खेल विधि हो गई, प्रत्यक्ष विधि हो गई, इन सभी को भी मैं शॉर्ट में यहाँ पे एक्सप्लेन करूँगी। साथ ही साथ अगर हम भाषा का शिक्षण बच्चों को कराते हैं तो उस समय हमें दिखने को मिलता है कि भाषा संबंधित कुछ विकार होते हैं जो कि हम लोगों को दूर करने की भी आवश्यकता है, जैसे कि डिसलेक्सिया हो गया, डिस्ग्राफिया हो गया, डिस्कैलकुलिया हो गया। इन सभी में क्या-क्या चीज़ें हम शॉर्ट में ज़रा देखेंगे। तो चलिए एक एक यूनिट करके फटाफट हम इस टॉपिक में आगे बढ़ते हैं। अब चलिए हम आगे बढ़ते हैं और अब हम सबसे पहले समझेंगे कि भाषा का हम अधिगम और भाषा को हम अर्जित यानी कि इसको अर्जन किस तरीके से कर सकते हैं। तो देखिए इन दोनों में आपको यहाँ पे सटीक अंतर पता होना चाहिए, क्योंकि ये हमारी परीक्षा में कई बार पूछा गया है कि भाषा अर्जन और भाषा अधिगम में क्या अंतर है। तो देखिए यहाँ पे भाषा को जब हम अर्जन या फिर अर्जित करने की बात करते हैं तो ये क्या है, ये एक प्राकृतिक प्रक्रिया मानी जाती है, ये एक नेचुरल प्रोसेस है जिसके अंदर किया क्या जाता है, एक बालक जो है जो जितना ज़्यादा अपने आसपास के लोगों के संपर्क में आएगा उतना ज़्यादा बच्चा उस भाषा को अच्छी तरीके से सीख पाएगा। और ज़्यादातर ये देखा गया है कि बच्चा यहाँ पे भाषा अर्जन की मदद से यहाँ पे जो अपनी मातृभाषा होती है, ऐसी भाषा जो बच्चे के घर में बोली जाती है, उस भाषा को यहाँ पे सीख रहा होता है। तो ये क्या है, ये एक प्राकृतिक प्रक्रिया मानी जाती है। इसके अलावा अगर हम भाषा अधिगम की बात करें तो देखिए अधिगम क्या होता है, लर्निंग को हम अधिगम बोलते हैं। तो एक जागरूक प्रयास माना जाता है। जब तक बच्चा यहाँ पे जागरूक तरीके से प्रयास ना करे और बच्चा उस भाषा को अच्छे तरीके से अभ्यास ना करे, सीखे ना, या फिर आप कह लीजिए उसके व्याकरण के स्वरूप को ना समझे, तब तक भाषा का अधिगम नहीं हो सकता। तो देखिए इन दोनों में फ़र्क क्या है। जैसा कि मैंने कहा कि भाषा को अर्जन करना या फिर आप कह लीजिए अर्जित करने को हम क्या करते हैं, इस ये एक प्राकृतिक प्रक्रिया है तो ये बच्चा कहीं पर भी सीख सकता है। पर ये जो आपका भाषा अधिगम है इसके लिए बच्चे को क्या करना पड़ेगा, एक यहाँ पे औपचारिक तौर से, यानी कि जैसा हम कह सकते हैं कि स्कूल में जाके बच्चा यहाँ पे भाषा का अधिगम करता है। तो अगर आपसे परीक्षा में पूछा जाए कि दोनों में क्या अंतर है, तो दोनों में भाषा के परिवेश का आपका अंतर आ जाता है, इसके एनवायरनमेंट का फर्क पड़ जाता है। तो देखिए दोनों में भाषा अधिगम एवं भाषा अर्जन में दोनों के भाषा के परिवेश का यहाँ पे फर्क आता है। तो ये पॉइंट आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है।
इसके अलावा अगर हम देखें कि अगर हमें बच्चे को भाषा का शिक्षण कराना है तो हमें कौन-कौन से सिद्धांतों का पालन करना पड़ेगा, तो सबसे पहला आता है कि बच्चे में अभिरुचि होनी चाहिए। बच्चे में यहाँ पे क्या होनी चाहिए, बच्चे में अभिप्रेरणा और अभिरुचि दोनों होनी चाहिए। अभिरुचि या फिर आप कह लीजिए रुचि जो होता है ये इंटरेस्ट को बताता है। अगर बच्चा में इंटरेस्ट होगा तो बच्चा उस भाषा को सीख पाएगा। और अभिप्रेरणा क्या होता है कि आपको बच्चे को मोटिवेट करते रहना है, बच्चा यहाँ पे अभिप्रेरित रहना चाहिए। ये हम आंतरिक तौर से भी कर सकते हैं, बाह्य तौर से भी। आंतरिक तौर पे क्या होता है कि बच्चा अंदर से उस भाषा को सीखने के लिए यहाँ पे मोटिवेटेड है, यहाँ पे बच्चे में अभिप्रेरणा है। और बाह्य रूप से जैसे कि आप हो गए, जो स्कूल का जो विद्यालय का जो परिवेश होता है वो इस तरीके से होना चाहिए कि बच्चे को अभिप्रेरणा मिलते रहे। इसके अलावा अगला है क्रियाशीलता। क्रियाशीलता हमारी ये क्रिएटिविटी को बताता है कि अगर हम जितने ज़्यादा क्रिएटिव होंगे, जितने ज़्यादा हम क्रियाशील होंगे, हम उस भाषा का प्रयोग बढ़िया तरीके से कर पाएंगे। इसके अलावा अगला जो सिद्धांत है वो है अभ्यास का। जितना ज़्यादा बच्चा उस भाषा का अभ्यास करेगा, जितना ज़्यादा उस भाषा का प्रयोग करेगा, उतना अच्छे तरीके से उस भाषा को सीख पाएगा। अगला जो सिद्धांत का हम लोगों को ध्यान रखना है वो है यहाँ पे व्यक्तिगत विविधता। हम लोगों को पता होना चाहिए कि हमारे विद्यालय में आने वाले जो बच्चे हैं उनमें इंडिविजुअल डिफरेंस है, उनमें यहाँ पे व्यक्तिगत विविधता है, तो हमें इस चीज़ को ध्यान में रख के ही शिक्षण कराना चाहिए। इसके अलावा अगला है अनुकरण यानी कि इमिटेशन, या फिर इसके लिए हम क्या कहते हैं कि अगर टीचर जो है अगर किसी भाषा को किसी तरीके से यूज़ करेगी तो बच्चा वहाँ पे उनको यहाँ पे क्या करेगा, अनुकरण करेगा, उनको इमिटेट कर सकता है। इसके अलावा कुछ और सिद्धांत जैसे कि हम लोगों के बाल केंद्रित शिक्षा हम लोगों को देनी होती है, हम लोगों को यहाँ पे बच्चों को अवसर देने होते हैं, अपॉर्चुनिटी देनी होती है, ये सारे हमारे सिद्धांत होते हैं जो कि भाषा को सीखने में मदद करते हैं। तो देखिए अभी हमने देखा कि भाषा अधिगम और अर्जित में अर्जन में क्या फ़र्क है, इसके अलावा भाषा शिक्षण के क्या-क्या सिद्धांत हैं। अब हम देखते हैं कि भाषा कौशल क्या-क्या होते हैं। तो देखिए अगर हम देखें तो भाषा कौशल जिसको हम लैंग्वेज स्किल के नाम से जानते हैं, ये चार अलग-अलग स्किल होती है, एल एस आर डब्ल्यू के नाम से जानी जाती है, जो कि आपकी इंग्लिश में भी यूज़ होती है, हिंदी में भी। अगर आप किसी और सब्जेक्ट को आपने यहाँ पे चयन किया, उन सभी विषयों में आपको ये भाषा कौशल जो लैंग्वेज स्किल टॉपिक है ये मिल जाएगा। और एक क्वेश्चन यहाँ पे कंफर्म होता है, लैंग्वेज वन चाहे लैंग्वेज टू, दोनों में ही आपका एक एक क्वेश्चन आएगा आएगा। तो देखिए चार अलग-अलग स्किल है। सबसे पहला है आपका लिसनिंग, श्रवण कौशल, अगला है स्पीकिंग, वाचन कौशल, अगला है आपका रीडिंग, पठन कौशल, अगला है आपका राइटिंग यानी कि लेखन कौशल। इनके बारे में हमें समझना क्या है, जब बच्चा किसी भी भाषा को सीखने निकलता है, जैसे कि अब मान के चलिए कि एक बच्चा है जिसका अभी जन्म हुआ है, तो वो सीधा यहाँ पे बोलना, लिखना, पढ़ना शुरू नहीं करता।
वो क्या करता है, अपने आसपास के लोगों को अपने कानों से सुनकर उन चीज़ों को ग्रहण करता है। तो देखिए यहाँ पे सुनकर जब हम अर्थ को ग्रहण करते हैं तो इसके लिए हम श्रवण कौशल यानी कि लिसनिंग स्किल का प्रयोग करते हैं। अब बच्चा रोज़ रोज़ चीज़ें सुन रहा है, बच्चे को रोज़ रोज़ नई नई चीज़ें पता चल रही हैं। अब बच्चा जब थोड़ा सा बड़ा होगा, कुछ महीनों का होगा, तब बच्चा क्या करेगा, बच्चा उन शब्दों का उच्चारण शुरू कर देगा, बच्चा यहाँ पे बोलना शुरू कर देगा। तो लिसनिंग यानी कि श्रवण कौशल के बाद बच्चे का वाचन कौशल जो है वो निकल के आता है। अब देखिए बच्चे ने चीज़ें सुन के बहुत सारी चीज़ें सीख ली, इसके बाद बच्चा बोलना भी शुरू करता है। फिर हम क्या करते हैं, बच्चे को हम अलग-अलग चित्र वगैरह दिखा के, अलग-अलग अल्फ़ाबेट वगैरह दिखा के हम बच्चे को पढ़ना सिखाते हैं। तो पढ़ने, पढ़ने के साथ-साथ उसके अर्थ को ग्रहण करने को हम पठन कौशल यानी कि रीडिंग स्किल के नाम से जानते हैं। साथ ही साथ फिर जब बच्चा थोड़ा और बड़ा होता है, जब बच्चे की मोटर स्किल जो है वो अच्छी तरीके से डेवलप हो जाती है, तो हम बच्चे को उन चीज़ों को लिखना भी सिखाते हैं, पेन when को, पेंसिल को अच्छे से पकड़ा के। तो बच्चे का यहाँ पे लेखन कौशल इस तरीके से डेवलप होता है। I hope ये जो मैंने आप लोगों को, ये जो भाषा कौशल अभी मैंने आप लोगों के साथ एक्सप्लेन किया, आप लोगों को क्लियर हुए होंगे। इसके अलावा एक टॉपिक यहाँ पे आप देख सकते हैं, मूल्यांकन। हमें बच्चे का मूल्यांकन यानी कि इवैल्यूएशन किस तरीके से करना चाहिए, हमें सतत एवं व्यापक प्रक्रिया से यानी कि सी सी ई से हमें बच्चे का मूल्यांकन करना चाहिए। यहाँ पे सतत जो होता है वो कंटिन्यूस के लिए यूज़ किया जाता है। कंटिन्यूस क्या, क्यों? क्योंकि हम लोगों को ऐसा नहीं करना है कि हम लोगों को सालाना परीक्षा लेनी है और हम लोगों को बच्चे के लिए एक तरीके से अवधारणा बनानी है। हमें बीच-बीच में बच्चे का टेस्ट ले लें, बच्चे को क्विज दे दें, बच्चे को एक तरीके से हम लोग डिबेट दे सकते हैं, बच्चे को ओरल टेस्ट दे सकते हैं। तो इस तरीके से हमें सतत तरीके से बच्चे का मूल्यांकन करना है। और व्यापक होता है कॉम्प्रिहेंसिव। कॉम्प्रिहेंसिव और व्यापक का क्या मतलब है, हमें बच्चे के सिर्फ एक स्वरूप को नहीं देखना कि सिर्फ वो पढ़ने में अच्छा है, हमें बच्चे का ऑलराउंड डेवलपमेंट करना है, यानी कि सर्वांगीण विकास बच्चे का करना है। तो देखिए मूल्यांकन इस तरीके से होना चाहिए, ये सतत एवं व्यापक प्रक्रिया होनी चाहिए। इसके अलावा अगर हम देखें तो मूल्यांकन के तीन पक्ष होते हैं। सबसे पहले ज्ञानात्मक पक्ष, जो हमारे ज्ञान यानी कि कोग्निशन से जुड़ा होता है, जिसमें हम ज्ञान यानी कि नॉलेज को ये हम यहाँ पे सीखना हो गया, सीखना हो गया। इसके अलावा जानकारी बच्चा किस तरीके से एकत्रित करता है। इसके अलावा जो बच्चे का भावनात्मक पक्ष होता है, जो बच्चे के इमोशन से जुड़ा होता है, जैसे कि प्रेम हो गया, लगाव हो गया, सहानुभूति हम जो दिखाते हैं। साथ ही साथ क्रियात्मक पक्ष यानी कि किस तरीके की वो क्रिया कर रहा है। हमें इन तीनों पक्षों को ध्यान में रख के बच्चे का मूल्यांकन करना है। ऐसा नहीं कि हम सिर्फ एक पक्ष को देख के बच्चे का मूल्यांकन करें। I hope जो मैंने अभी आपके साथ ये टॉपिक डिस्कस किया आप लोगों को क्लियर हुए होंगे। अब चलिए आगे बढ़ते हैं और कुछ और टॉपिक है जो हमारी हिंदी पैडागॉजी में रह गए, उनको भी जरा कवर करें।
अब हम आगे यहाँ पे चार मेन टॉपिक करने वाले हैं, जिसमें सबसे पहले है यहाँ पे भाषा संबंधित विकार, यानी कि लैंग्वेज को सिखाते हुए, भाषा को सिखाते हुए हम लोगों को कौन-कौन सी डिसेबिलिटीज़ बच्चों के अंदर देखने को मिलती है, कौन-कौन से विकार देखने को मिलते हैं। साथ ही साथ इसके अलावा हम एनसीएफ के बारे में भी जानेंगे, इसके मेन पॉइंट। इसके अलावा जो एनसीएफ की जो डिटेल वीडियो है आप लोगों को सीडीपी वाली प्लेलिस्ट के अंदर मिल जाएगी, आप वहाँ से ये देख सकते हैं। इसके अलावा हम लोग शिक्षण विधियाँ देखेंगे जो जो हम लोगों को यहाँ पे हिंदी पैडागॉजी में मदद करती है, हिंदी भाषा में मदद करती है। साथ ही साथ इसके अलावा निदानात्मक यानी कि डायग्नोस्टिक और उपचारात्मक यानी कि जो आपकी रेमेडियल टीचिंग होती है, दोनों में क्या फ़र्क होता है। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले भाषा संबंधित विकार की अगर हम बात करें तो इसमें सबसे पहले आता है डिसलेक्सिया। डिसलेक्सिया जो है कई बारी आपके परीक्षा में पूछा भी गया है। डिसलेक्सिया किस तरीके का विकार माना जाता है, तो ये पढ़ने संबंधित विकार माना जाता है, यानी कि ये रीडिंग डिसऑर्डर है। इसके अलावा डिसग्राफिया जो है, डिसग्राफिया जो है इसमें ग्राफिया जो शब्द है ये लेखन यानी कि हमारी लेख यानी कि राइटिंग से संबंधित होता है, तो ये लेखन संबंधित विकार होता है। इसके अलावा अगला है डिसकैलकुलिया। डिसकैलकुलिया होता है जो हम गणित में कैलकुलेशन करते हैं, यानी कि जो गणितज्ञ सवाल हम करते हैं उसके कौशलों में अगर कोई विकार हो, जैसे कि कोई बच्चा है जो कैलकुलेशन बढ़िया तरीके से नहीं कर पा रहा, जो यहाँ पे गणना नहीं कर पा रहा, तो उसके लिए यहाँ पे डिसकैलकुलिया शब्द का प्रयोग किया जाता है। अगला है डिस्फ्रेशिया। डिस्फ्रेशिया जो है यह हमारी स्पीच, जो हमारी वाक अक्षमता को कहते हैं, यह हमारी स्पीच डिसेबिलिटी के लिए ये प्रयोग किया जाता है। इसके अलावा है डिस्प्रेक्सिया। डिस्प्रेक्सिया जो होता है ये हमारे लेखन और चित्रण यानी कि जो हम इमेजिनेशन करते हैं इससे संबंधित ये माना जाता है। तो देखिए इससे संबंधित आपके पेपर में कई बार क्वेश्चन पूछे गए हैं, आप प्रीवियस ईयर पेपर देखिएगा आपको ये टॉपिक मिल जाएगा। साथ ही साथ अगर आप देखें तो एनसीएफ 2005 एक ऐसा टॉपिक है जो हमें हर सब्जेक्ट की पैडागॉजी में एक क्वेश्चन मिलने के चांसेस होते ही होते हैं। देखिए पंद्रह में से एक क्वेश्चन तो मान के चलिए आपको किसी ना किसी सब्जेक्ट की पैडागॉजी में आपको एनसीएफ 2005 का मिल जाएगा, जिसके अध्यक्ष जो थे वो प्रोफेसर यशपाल थे, इनका नाम आपको पता होना चाहिए। और ये जो एनसीएफ है इसकी फुल फॉर्म क्या है, नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क, जिसे हम राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 के नाम से भी जानते हैं। और इसका मुख्य उद्देश्य क्या था ये हमें सबसे पहले पता होना चाहिए। इसका मुख्य उद्देश्य था शिक्षा बिना बोझ के, यानी कि लर्निंग विदाउट बर्डन। हमें बच्चे को शिक्षा कैसे देनी है ताकि बच्चे को ये बोझ जैसी ना लगे, बच्चा यहाँ पे फ्री होके किसी चीज़ को सीख सके, ये एनसीएफ का यहाँ पे मेन उद्देश्य था। इसके अलावा अगर हम देखें तो इसके अंदर हमें पांच अलग-अलग प्रिंसिपल गाइडलाइन दे रखी हैं। जैसे कि मैंने कहा एनसीएफ की जो आप लोगों की एक अलग से सेपरेट वीडियो है, आप वहाँ से ये चीज़ देखिएगा। अभी मैं आपको इनमें से जो मेन दो गाइडलाइन है वो मैं बता रही हूँ, जिससे संबंधित हमारे पेपर में बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं।
जिसमें यहाँ पे बता रखा है जो ज्ञान होता है, जो नॉलेज होता है, हम लोग जो प्रदान कर रहे हैं अपनी कक्षा के अंदर, हमें ऐसा ज्ञान बच्चे को देना है कि बच्चा अपने ज्ञान को बाहरी जीवन के साथ जोड़ सके। यानी कि हमें एक ऐसी नॉलेज नहीं देनी जिसका बच्चा यूज़ ना कर पाए, हमें ऐसी नॉलेज देनी है जो कि बच्चे के काम आए। साथ ही साथ हमने हमको क्या करना है, हमको यहाँ पे रटने की जो प्रक्रिया होती है, यानी कि जो रोट मेमोराइजेशन होता है, रट्टा मारना होता है, इस चीज़ को ख़त्म करना है, इस चीज़ को हर विषय में ख़त्म करने की बात की गई है। इसके अलावा बाल शिक्षा केंद्रित, बाल केंद्रित शिक्षा की बात की गई है, यानी कि चाइल्ड सेंटर एजुकेशन हमें देना है, इसकी बात यहाँ पे की गई है। तो देखिए एनसीएफ से संबंधित आपका अगर क्वेश्चन आएगा तो हम लोगों को बच्चों को यहाँ पे फ्रीडम देनी है, बच्चे को एक ऐसा इन्वायरमेंट देना है, बच्चे को एक ऐसा परिवेश देना है जिसमें बच्चा शिक्षा को यहाँ पे बोझ ना ले, ऐसे ऑप्शन को आपको टिक करना है। इसके अलावा अगर हम यहाँ पे शिक्षण विधियों की बात करें तो देखिए बाकी जो विधियाँ हैं वो उनके नाम से ही हम लोगों को क्लियर होती है। जैसे कि प्रयोग विधि में क्या किया जाता है, वहाँ पे बच्चों को चीज़ों का प्रयोग करके एक्सपेरिमेंट करके दिखाया जाता है। खेल विधि में क्या है, बच्चा बच्चे को क्या करते हैं, हम खेल खेल में चीज़ें सिखा रहे होते हैं, बच्चे को यहाँ पे एक्टिविटी कराते हैं, बच्चे को प्रतियोगिताएँ कराते हैं, इससे बच्चा सीख रहा होता है। इसके अलावा दो विधियाँ हैं, आगमन और निगमन विधि, इससे संबंधित कई बार क्वेश्चन आता है, इन दोनों को देख लीजिए। ये जो आगमन विधि है इसे हम इंडक्टिव मेथड के नाम से जानते हैं। इसमें क्या किया जाता है, बच्चे को यहाँ पे क्या किया जाता है, बच्चे को पहले उदाहरण दिए जाते हैं और उदाहरणों के माध्यम से बच्चे को एक सामान्य सिद्धांत तक लेके जाया जाता है। जैसे कि अगर मुझे संज्ञा कक्षा में पढ़ाना है तो पहले मैं कुछ उदाहरण दूंगी और उदाहरण से हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम खेल विधि का भी प्रयोग कर सकते हैं। यहाँ पे खेल विधि के माध्यम से मैं बोलूँगी कि आप लोग अपने दोस्तों के नाम लिखिए, आप लोग उन जगहों के नाम लिखिए जो जगह आप जानते हैं, आप लोग अपने आसपास की वस्तुओं के नाम लिखिए। उसके बाद मैं यहाँ पे सामान्य सिद्धांत बच्चों को, यानी कि जो संज्ञा की परिभाषा है वो बच्चों को बता सकती हूँ। तो इस तरीके से आगमन विधि में काम किया जाता है। और इसके अलावा यहाँ पे बता रखा है, यहाँ पे हम विशिष्ट उदाहरण देते हैं। देखिए उदाहरण मैंने छाँट के यहाँ पे दिए, मैंने यहाँ पे नाम, मैंने यहाँ पे जगह के नाम, यहाँ पे मैंने वस्तुओं के नाम। यहाँ पे जो मैं उदाहरण दे रही हूँ ऐसे ही कोई रैंडम उदाहरण नहीं दे रही, यहाँ पे जो मैं एग्जाम्पल दे रही हूँ, जो मैं उदाहरण दे रही हूँ वो विशिष्ट दे रही हूँ। और इन सबका जो सामान्य नियम है, यानी कि इन सबकी जो परिभाषा, जो डेफिनेशन तैयार होगी वो हम बाद में उसे बता रहे हैं। इसमें हम यहाँ पे स्थूल से सूक्ष्म चीज़ों की तरफ जा रहे हैं। स्थूल क्या होता है हमारा, कॉन्क्रीट चीज़ें जो बच्चा अपने आसपास चीज़ें देख पा रहा है। और सूक्ष्म क्या होता है, यहाँ पे सूक्ष्म होता है आपका एब्स्ट्रैक्ट, जो बच्चा इमेजिन करता है। तो यहाँ पे हम स्थूल से सूक्ष्म की तरफ जा रहे हैं। और इसके अंदर क्या किया जा रहा है, इसमें ज्ञात चीज़ें जो बच्चों को पता है, अपने दोस्तों के नाम, जगहों के नाम जो उसने देखी होगी, कभी वो छुट्टियों में गया होगा, तो ज्ञात से अज्ञात की तरफ हम जा रहे हैं। तो देखिए अगर हम आगमन विधि की बात करें तो ये सारे, ये चारों के चारों पॉइंट इसमें बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। और अगर हम निगमन विधि की बात करें तो आगमन विधि का जस्ट उल्टा होता है, यानी कि इसमें हम पहले सिद्धांत बता देते हैं, पहले हम यहाँ पे नियम बता देते हैं, परिभाषा बता देते हैं, उसके बाद हम उदाहरण की तरफ जाते हैं।
अगर आपसे परीक्षा में पूछा जाए कि कौन सा ऐसी विधि है जो कि प्राथमिक कक्षा में प्राइमरी स्टेज में सबसे ज़्यादा आपके लिए लाभदायक है, तो आप कहोगे आगमन विधि, यानी कि पहले आप पहले कुछ उदाहरण दो, उससे बच्चा यहाँ पे क्या होगा, बच्चे में इंटरेस्ट आएगा, अभिरुचि आएगी और उसके बाद बच्चा उस चीज़ को सीख पाएगा। साथ ही साथ जैसे मैंने कहा खेल विधि में हम क्या करेंगे, खेल खेल की मदद से हम किसी चीज़ को बच्चों को सिखाएंगे। इसके अलावा प्रतियो ये जो हमारी प्रयोग विधि होती है, प्रयोग विधि में हम एक्सपेरिमेंट कराते हैं, उसके माध्यम से बच्चों को चीज़ें सिखा रहे होते हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें तो यहाँ पे हमारे निदानात्मक और उपचारात्मक शिक्षण में क्या फ़र्क है और ये क्यों इम्पोर्टेंट है, तो देखिए ये जो निदानात्मक होता है ये डायग्नोस्टिक टेस्ट होता है। अगर आपकी कक्षा में कोई ऐसा बच्चा है जिसको कोई टॉपिक पढ़ाने के बाद आपने टेस्ट लिया और टेस्ट लेते हुए आपको पता चला कि इस बच्चे की इस एरिया में आपको प्रॉब्लम दिख रहा है, तो आप यहाँ पे उसका डायग्नोस्टिक टेस्ट आप क्या कर सकते हो, आप पहले तो आपने एक टेस्ट लिया, टेस्ट लेके आपको पता चला कि इस बच्चे में यहाँ पे इस बच्चे के लिए यहाँ पे ये चीज़ इसको प्रॉब्लमेटिक हो रही है, वो उसके बाद आप क्या करोगे, उसके बाद आप यहाँ पे उपचारात्मक शिक्षण उसको कराओगे। यानी कि पहले आपने पूरा सिलेबस पढ़ाया, पूरा सिलेबस पढ़ा के एक टेस्ट लिया, टेस्ट लेने के बाद आपको पता चला कि इन बच्चों को यहाँ यहाँ दिक्कत है और उस एरिया का आप क्या करोगे, यहाँ पे आप अलग से शिक्षण कराओगे, अलग से टीचिंग कराओगे, यानी कि उपचारात्मक शिक्षण दोगे ताकि बच्चे को वहाँ पे उस एरिया में प्रॉब्लम जो है वो दूर हो सके, वहाँ पे बच्चा चीज़ें सीख सके। तो इस तरीके से ये जो निदानात्मक और उपचारात्मक शिक्षण होते हैं ये एक दूसरे से जुड़े होते हैं। पहले आप कक्षा में पढ़ाओगे, फिर आप कक्षा में टेस्ट लोगे, टेस्ट लेने के बाद आपको परीक्षण के बाद ये पता चलेगा कि बच्चों को यहाँ यहाँ दिक्कत है और उन दिक्कत को दूर करने के लिए हम उपचारात्मक शिक्षण यानी कि रेमेडियल टीचिंग यहाँ पे बच्चों को देते हैं। तो देखिए इस तरीके से आपकी हिंदी पैडागॉजी के ऑलमोस्ट सारी चीज़ें मैंने यहाँ पे कवर कर दी है। और जैसा कि मैंने शुरुआत में कहा था, ईवीएस, मैथ्स और इंग्लिश की जो पैडागॉजी की वीडियो है इसी तरीके की 25 से 30 मिनट की वीडियो है, ज़्यादा लंबी भी नहीं है। ये आपको प्लेलिस्ट सेक्शन में भी मिल जाएगी, जिसमें मैंने CTET की ऑल सब्जेक्ट की पैडागॉजी करके एक प्लेलिस्ट बनाई है, जिसमें आपको ये तीनों वीडियो साथ में मिलेंगी। साथ ही साथ आप डिस्क्रिप्शन में भी चेक कीजिएगा, आपको वहाँ पे भी वो प्लेलिस्ट में मिल सकती है, सेपरेट वीडियोस में मिल जाएंगी। इसके अलावा हिंदी पैडागॉजी की अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो आप प्लेलिस्ट सेक्शन में जाके अदर विषयों की भी तैयारी कर सकते हैं मेरे चैनल के माध्यम से। इसके अलावा आप मेरे साथ टेलीग्राम ग्रुप पे भी जुड़ सकते हैं, जिसका लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो देखिए अगर हम किसी भी सब्जेक्ट की पैडागॉजी की बात करें तो हम लोगों को ऐसे ऑप्शन को टिक करना है जो कि यहाँ पे पॉजिटिव सेंस में बात कर रहे हैं। तो देखिए यही इस चीज़ का ट्रिक होता है। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अब मैं आपसे मिलूंगी अगली वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। Bye bye, take care.